Pinafore bib के लिए नापों की गणन करना। Pinafore एक बिना कॉलर और बाह का एप्रन जैसा एक पोशाक है, जो शर्ट या अन्य टॉप पर पहना जाता है। छोटी लड़कियाँ अक्सर इसे यूनिफॉर्म के तौर पर पहनती हैं। उद्देश्य, इस पाठ के अंत में आप pinafore bib के विभिन्न भागों को पहचान पाएँगे। Pinafore bib बनाने के लिए ज़रूरी विभिन्न मानक नापों को पहचान पाएँगे। Pinafore bib बनाने के लिए ज़रूरी गणन कर पाएँगे। ज़्यादातर यूनिफॉर्म हाफ़ स्कर्ट एक ही कपड़े के टुकड़े से बनता है। अगर हम डिज़ाइन को देखते हैं, pinafore को आगे और पीछे एक बिब होती है। चारों ओर बॉक्स प्लीटें होती हैं, एक कमर पट्टा, बेल्ट लूप्स और एक एडजस्टेबल हुक क्लोजर जिसे पता चलता है कि pinafore हाफ़ स्कर्ट से जुड़ा हुआ है। हम बॉक्स प्लीटों वाला हाफ़ स्कर्ट बनाना सीख चुके हैं, तो यहाँ उसी का उपयोग करके बिब कैसे बनाते हैं यह विस्तार से देखेंगे। Pinafore bib बनाने के लिए शरीर के मानक नाप हैं सामने की लंबाई, कमर का घेर, कंधे की चौड़ाई। यहाँ सामने की लंबाई साढ़े दस इंच है, कमर का घेर 22 इंच और कंधे की चौड़ाई 12 इंच है। हमें हर एक भाग को गौर से देखना है, गणन करना है और सीम अंतर और पहनने की सहूलियत जोड़ना है, जिससे हम ड्राफ्ट करके कपड़ा काट पाएँगे। हमने बिब बनाने के लिए शरीर के नाप जैसे सामने की लंबाई साढ़े दस इंच, कमर का घेर 22 इंच और कंधे की चौड़ाई 12 इंच को पहचाना है। अब सामने की लंबाई साढ़े दस इंच में हम आधा इंच सीम अंतर कंधे की सीम के लिए और आधा इंच सीम अंतर कमर रेखा की सीम के लिए जोड़ेंगे। इससे हमें कुल सामने की लंबाई साढ़े ग्यारह इंच ड्राफ्टिंग के लिए मिलेंगे। नेकलाइन यानी गले की रेखा निकालने के लिए हमें पहले कमर घेर का एक बटा छः गणन करना होगा, जो है तीन पाँच बटा आठ इंच, और उसमें आधा इंच जोड़कर ड्राफ्टिंग के लिए मिलता है चार एक बटा आठ इंच। इस पाठ में हमने pinafore bib बनाने के लिए विभिन्न भागों को और मानक नापों को देखा। समापन से पहले आइए मुख्य मुद्दों पर गौर करते हैं। Pinafore को आगे और पीछे एक बिब होती है, चारों ओर बॉक्स प्लीटें होती हैं, एक कमर पट्टा, बेल्ट लूप्स और एक एडजस्टेबल हुक क्लोजर भी होता है। Pinafore हाफ़ स्कर्ट से जुड़ा हुआ है।
Pinafore bib बनाने के लिए शरीर के मानक नाप हैं सामने की लंबाई, कमर का घेर और कंधे की चौड़ाई। हमें डिज़ाइन को समझना है, सीम अंतर और पहनने की सहूलियत को मानक नापों में जोड़ना है और ड्राफ्ट करने के लिए कुछ गणन करने होंगे। इसके साथ हम इस पाठ के अंत में पहुँच चुके हैं।